Hello everyone, very good morning to all of you. आप सभी का EXAM HUNT में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी और कैसे चल रही है आप सभी की पढ़ाई? और आज हम जुड़े हैं 7 जून 2021 के करंट अफेयर्स के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए रखे गए हैं और कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्नों की व्याख्याओं को आपको जानना है। तो चलिए हम बढ़ते हैं। इससे पहले हम देखेंगे कल के प्रश्न की ओर कि कल का कौन सा प्रश्न था जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना था। तो कल का प्रश्न था कि ई गार्डियंस एक नामक सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया है सऊदी अरब में, मिस्र में, जापान में या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड, इसका आंसर था ऑप्शन नंबर 2 मिस्र में। ठीक है, चलिए अब इसके एक्सप्लेनेशन को भी थोड़ा सा। पाकिस्तान और मिस्र देश की सेना ने स्काई गार्डियंस एक नामक सैन्य अभ्यास आयोजित किया है। पाकिस्तान की सेना ने मिस्र के, मिस्र के कहानियों में 26 मई से अगले 2 सप्ताह तक इस, आ, संयुक्त सैन्य अभ्यास को आयोजित करने की घोषणा की थी। और स्काई गार्डियंस एक नामक सैन्य अभ्यास को आयोजित करने का मुख्य उद्देश्य दोनों देशों के बीच संयुक्त वायु रक्षा अभ्यास, हवाई क्षेत्रों में मौजूदा और उभरते खतरों का सामना करने के लिए खुद को मजबूत करना था। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं आज के सीरीज को स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं आज के सीरीज में सबसे पहला प्रश्न कौन सा है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने राब्ता मुहिम अभियान चलाया गया है? मीन्स किस राज्य में सरकार ने राब्ता मुहिम अभियान चलाया है। ठीक है, प-, एक ऑप्शन नंबर 1 पंजाब, ऑप्शन नंबर 2 राजस्थान, ऑप्शन नंबर 3 गुजरात या फिर ऑप्शन नंबर 4 इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि इसमें कौन सा इसका राइट आंसर होगा। हाँ तो जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1 पंजाब। तो अब इसमें भी हम इसके महत्वपूर्ण बातों को समझेंगे कि इसमें क्यों चलाया गया और क्या है। तो पंजाब राज्य सरकार ने राब्ता मुहिम अभियान चलाया गया है। राब्ता मुहिम अभियान कार्यक्रम के तहत छात्रों के अभिभाव-, अभिभावकों से संपर्क किया जाता है और राब्ता मुहिम अभियान के माध्यम से लगभग 12.71 लाख अभिभावकों से संपर्क किया जाएगा, जिसके अभिभावकों से फ़ोन के माध्यम से संपर्क किया जाएगा। अब हम जानेंगे पंजाब के बारे में थोड़ा बहुत। तो पंजाब की राजधानी का क्या नाम है फ्रेंड्स? तो चंडीगढ़ है। पंजाब के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो बी पी सिंह बदनौर हैं। और पंजाब के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जी हैं। अब हम बढ़ते हैं आज के दूसरे प्रश्न की ओर। तो आज का हमारा दूसरा प्रश्न है कि इब्राहिम बादुशा का निधन हुआ, यह क्या थे? यह एक प्रसिद्ध क्या थे? ऑप्शन नंबर 1 कवि थे, ऑप्शन नंबर 2 कार्टूनिस्ट थे, ऑप्शन नंबर 3 लेखक थे या फिर ऑप्शन नंबर 4 इनमें से कोई नहीं। तो इसमें इसका आंसर आपको बताना है फ्रेंड।
जी हाँ फ्रेंड, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कार्टूनिस्ट। ये प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट इब्राहिम बादुसा का निधन हुआ है। बादुसा केरल के कार्टून क्लब के समन्वयक हैं और केरल कार्टून अकादमी के पूर्व उपाध्यक्ष थे। बादुसा ने यातायात कानूनों पर कार्टून बनाने के लिए आबकारी विभाग और मोटर मोटर वाहन विभाग के साथ मिलकर काम किया है। लाइव कैरिकेचर से प्राप्त आय को बादुसा ने मुख्यमंत्री आपदा राहत कोष में दान भी दिया था। युवा कार्टूनिस्ट इब्राहिम बादुसा का निधन अलुआ तालुक अस्पताल में कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न है कि फेसबुक कंपनी ने किसे अपना सीबीओ नियुक्त किया है? ऑप्शन नंबर ए डिकवन सोबंती को, ऑप्शन नंबर दो हेनर्थ सोर्ब को, ऑप्शन नंबर तीन नेब्रिस लेनिन को, या फिर ऑप्शन नंबर चार मार्ने लेविन को। तो फ्रेंड, इसका आंसर आप लोगों को बताना है। जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार मार्ने लेविन को। ठीक है, फेसबुक कंपनी ने मार्ने लेविन को अपना पहले मुख्य व्यवसाय अधिकारी यानी सीबीओ नियुक्त किया है। पचास वर्षीय मार्वे लेविन अब फेसबुक का विज्ञापन व्यवसाय और वैश्विक भागीदारी के प्रति डिपार्टमेंट की ज़िम्मेदारी संभालेंगी। मार्ने लेविन डेविड फिशर की जगह लेंगी। और फेसबुक के संस्थापक कौन है फ्रेंड? तो आपको पता ही है मार्क जुकरबर्ग हैं। फेसबुक की स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 2004 में की गई थी। और इसका फेसबुक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो कैलिफोर्निया में स्थित है। अब चलिए फ्रेंड्स, हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न है कि किस देश में मेढक की एक नई प्रजाति लिटोरिया मीरा को खोजा गया है? Option number A New Guinea, option number दो जापान, ऑप्शन नंबर तीन साउथ कोरिया, या फिर ऑप्शन नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, का आंसर है option number A New Guinea. ठीक है, चलिए अब इसके बारे में जानते हैं। तो न्यू गिनी देश में मेढक की एक नई प्रजाति लिटोरिया मीरा को खोजा गया है। वैज्ञानिकों ने इसे भूरे रंग के मेढक को चॉकलेट फ्रॉग का नाम दिया है। न्यू गिनी देश के वैज्ञानिकों ने इसे अनोखे मेढक को लेटिन ना, लेटिन नाम लिटोरिया मीरा रखा है, जिसका अर्थ होता है अजीब। न्यू गिनी की मुद्रा का क्या नाम है? तो कीना नाम है। न्यू गिनी देश के पीएम कौन है फ्रेंड्स? तो जेम्स मेरापे हैं। ओके, अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो आज का हमारा अगला अंतिम प्रश्न है कि टाइम्स द्वारा जारी 50 मोस्ट डिजायरेबल मेन 2020 की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन रहे हैं? Option number A Salman Khan, option number B Sushant Singh Rajput, option number C Shahrukh Khan, या फिर option number D Manoj Yadav. तो फ्रेंड, इसका आंसर आप लोगों को बताना है।
तो जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, सुशांत सिंह राजपूत। सुशांत इसमें आप महत्वपूर्ण बातें जो है उसको भी समझेंगे। तो टाइम्स द्वारा जारी 50 मोस्ट डिजायरेबल मेन 2020 की सूची में सुशांत सिंह राजपूत शीर्ष स्थान पर रहे हैं। 50 मोस्ट डिजायरेबल मेन 2020 की सूची में अविनाश तिवारी, एली गोनिक, निशांत मलकानी, रणवीर सिंह, रोहित सराफी, वरुण धवन, विराट कोहली भी इस सूची में रहे हैं। टाइम्स मैगजीन पहली बार कब प्रकाशित की गई थी? तो वर्ष 1923 में। और अमेरिकन टाइम्स मैगजीन का मुख्यालय कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? तो इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। अब हम आज के प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है फ्रेंड्स। हिडलबर्ग सीमेंट में किसे देश के दुनिया का पहला CO2 neutral cement plant की योजना बनाई है? ऑप्शन नंबर ए रूस, ऑप्शन नंबर दो मलेशिया, ऑप्शन नंबर तीन स्वीडन या फिर ऑप्शन नंबर चार जापान। तो फ्रेंड इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो फ्रेंड्स आपको आप बताना है कि आपको आज की क्लास कैसी लगी और आज की क्लास अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप नए लर्नर्स हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलेगी, जिससे आप क्लास के साथ समय पर जुड़ सकेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को फॉलो नहीं किया है तो आप हमें टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी गई है फ्रेंड्स, इसके थ्रू आप डायरेक्ट इन चैनल से जुड़ सकते हैं। तो आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, thank you for watching.